तो आज पेपर 8 का कुछ नॉट्स लेके आया हूं जो इसके मियू का लास्ट पेपर है पार थर्ड का इंग्लिस ओनर्स तो देखिए गिप्ट में गी है वो हैंड्री ने लिखा है पहले इसे अच्छे से देखें आप लोग और पढ़ लें पेपर 8 में ग्रूप A और B C का मैंने नॉट्स कराया है C और D खुद कर लिजिए आप लोग क्योंकि वो इजी है अगर नहीं हो फिर भी आप हमको बताया है मैं फिर से आपको करा दूँगा पेपर सारी गुरूप C और गुरूप D इदेखें ड्रामा है इजुनियो निल ने लिखा है इसे मैंने वही नौट्स सिमीत नौट्स दिया है आपको पीशे बाहर कुछ नहीं आएंगे आपके अब जो ट्यूशन के उनके लिए ताच्छा है जो नहीं किये हुए है उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है और जो कि यह भी है वो भी देख सकते हैं उनको फैदा होगा क्योंकि ट्यूशन में इस तरह के नोट्स नहीं मिलेंगे आपको अब अच्छे से देखें पेपरेट का इससे आपका अच्छा से त्यारी हो जाएगा अब अच्छे से लिखें इसको देखके अब फूर मास आएंगे आपके सिमीत वर्ड में लिखा है जितना बोला जाता है उतना वर्ड है वन वर्ड में है खुद लिखा है कि इस्टडी में देता रहूंगा आप लोग को एसके में के अलावे और भी हैं बहुत सारे मेंट्रियल वो सब दूंगा लेटेस्ट फॉर्म जितना आएंगे उसकी जानकारी में आपको दूंगा कोई भी स्ट्रेट का ओल अवर इंडिया कोई भी सेंटरल इस्ट्रेट में आए तो मैं उस फॉर्म का जानकारी आपको पूरे डिटेल में दूंगा कैसे भरा जाता हो बताऊंगा तो इसलिए आप वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब परें और बेल आइकन को दबा दें थाकि मैं कोई भी वीडियो डालू तो आपको पता चल जाए आप उसे द पताऊंगा थेंक्यू स्क्राइब का पार्ट थार्ड का इंग्लिस ओनर्स का नौर्स यह खतम हुआ पेपर एट पार्ट टू का मैं करा चुका हूं पार्ट वन इसलिए नहीं करा रहा है क्योंकि यह सेमेस्टर सिस्टम लागू हो गया है इसक्राइब में और यह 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 आपको दिकत हो रहा है तो आप बताएं मुझे मैं सेमेस्टर वाइज भी कराओंगा आप लोग थेंक्यू अगर बीडियो पसंद आये तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें ताकि नौटिफिकेशन मिलता रहें